नमस्कार, मैं Anil Dadhich, assistant professor in zoology, S K government girls college Sikar. Dear students, आज के वीडियो में हम बात करेंगे Paelemon के Digestive system की। Paelemon के Digestive system में एक कंप्लीट एलिमेंट्री कैनाल या आहारनाल पाई जाती है और इस आहारनाल को हम तीन रीजन्स या तीन भागों में बांट सकते हैं। पहला भाग इसका कहलाता है अग्रांत्र या फोरगट, इसे अपन प्रोक्टोडियम भी कहते हैं। दूसरा भाग है वो मिडगट या मेसेंट्रॉन, और तीसरा भाग इसका कहलाता है हाइंडगट या प्रोक्टोडियम। और ये जो अग्र और पश्च भाग होते हैं, इनकी लाइनिंग या अस्तर जो होता है वो क्यूटिकल का बना होता है। क्यूटिकल का बना हुआ ये अस्तर है वो इंटिमा के नाम से जाना जाता है और ये क्यूटिकल समय समय पर त्यागी जाती है और ये तब त्यागी जाती है जब झींगे के अंदर मॉल्टिंग या निर्मोचन की घटना होती है। अब यदि हम बात करें विस्तार से तो फॉरगट के अंदर अलग-अलग पार्ट्स हैं या अलग-अलग भाग है। उनमें पहला भाग जो होगा फोरगट या अग्रांत्र का, उसे अपन माउथ या मुख कहेंगे। सबसे पहले तो पोजीशन या मुख की जो होती है वो हम कह सकते हैं कि झींगे के अंदर अग्रभाग में या आगे की तरफ वेंट्रल सरफेस पर माउथ पाया जाता है। जैसा कि अपन इस डायग्राम में देख पा रहे हैं कि ये जो माउथ है वो वेंट्रल सरफेस पे है और उसके बाद में हम ये कहते हैं कि ये जो माउथ होता है उसको घेरे हुए दो लिप या ओष्ठ पाए जाते हैं। अब दो लिप्स या ओष्ठ जो हमारे होते हैं कि अपना ऊपरी होठ और निचला होठ, उसके लिए लेब्रम और लेबियम शब्द यूज किए जाते हैं। ठीक उसी तरह से झींगे के अंदर भी इनके लिए शब्द यूज किए जाते हैं लेब्रम और लेबियम। इनमें से लेब्रम जो है वो आगे की तरफ होता है और लेबियम जो होगा वो पीछे की तरफ होगा। उसके बाद में यदि हम ये बताएं कि झींगे के माउथ के लेटरल या दोनों पार्श्वों में जहां हमारे होठ के किनारे होते हैं उस जगह यदि अपन बात करें कि झींगे के अंदर वहाँ पे इंसीजर प्रोसेस या कृंतक प्रवर्ध पाए जाते हैं। जैसा कि नाम से स्पष्ट है, ये इंसीजर प्रोसेस या कृंतक प्रवर्ध होते हैं वो भोजन को छोटे-छोटे टुकड़ों में कुतरने का काम करते हैं। और देखा जाए तो ये जो इंसीजर प्रोसेस होंगे वो मैंडिबल नामक अपेंडेजेस है उसका पार्ट होंगे। उसके बाद में वास्तविक मुख की खास बात होती है कि वो एक बकल कैविटी या मुख गुहा में खुलता है। तो झींगे के अंदर भी हम ये कहते हैं कि मुख के बाद में बकल कैविटी या मुख गुहा पाई जाती है। यहाँ भी क्यूटिकल की लाइनिंग होती है तथा इसकी खास बात जो होती है कि इस मुख गुहा में मैंडिबल के मॉलर प्रोसेसेस आमने सामने पाए जाते हैं। ये मॉलर प्रोसेसेस या मॉलर प्रवर जो होंगे वो भोजन को पीसने का या चबाने का काम करेंगे। अभी हम बात कर रहे थे कि इंसीजर प्रोसेस है वो भोजन को छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ने का काम करते हैं और उसको पीसने का काम जो करते हैं वो मैंडिबल के मॉलर प्रोसेसेस है वो करते हैं। उसके बाद में बकल कैविटी खुलती है एक वर्टिकल डक्ट में या एक ट्यूब में, जिसे हम ईसोफेगस या ग्रसिका के नाम से जानते हैं। ग्रसिका या ईसोफेगस जो होती है वो बकल कैविटी को स्टमक के साथ जोड़ने का काम करती है। इसकी जो खास बात होती है, इसके अंदर पाए जाने वाले मोटे जो फॉल्ट्स होते हैं लॉन्गिट्यूडनल या फोल्ड्स या वलन होते हैं, उन फोल्ड्स या वलन का काम होता है भोजन को मूव करवाना आगे की तरफ, ताकि भोजन ईसोफेगस से स्टामक के अंदर जाए। ये जो फोल्ड्स होते हैं इनकी पोजीशन एक एंटीरियर, एक पोस्टीरियर तथा दो लेटरल फोल्ड्स होते हैं। फिर उसके बाद में हम ये कहें कि ईसोफेगस और स्टामक के बीच में एक डिमार्केटिंग पार्ट या अलग करने वाला भाग पाया जाता है और उसे अपन वॉल कहते हैं। वो ग्रसिका और आमाशय के जंक्शन पर पाया जाता है तथा भोजन के ईसोफेगस से स्टामक में जाने को कंट्रोल करता है। याद रखिएगा, वाल्व शब्द या कपाट शब्द कहीं भी आए उनका अर्थ यही होता है कि ऐसी संरचनाएं जो किसी भी चीज़ को एक दिशा से दूसरी दिशा की तरफ जाने तो देती है लेकिन वापस नहीं आने देती। तो इसी प्रकार के वाल्व या कपाट वो ग्रसिका व आमाशय के जंक्शन पर भी पाए जाते हैं। अगला पार्ट हम कहें जो मुख्य पार्ट होता है इसके एलिमेंट्री कैनाल का, उस पार्ट को हम कह सकते हैं स्टामक या आमाशय। झींगे का आमाशय बड़ा तथा बेग के समान संरचना होता है जो कि सिफेलोथोरेक्स के ज़्यादातर भाग को घेरे रहता है। साथ ही हम ये कह सकते हैं कि ये जो स्टामक या आमाशय वो एक हिपेटोपेंक्रियाज नामक ग्लैंड के अंदर धंसा रहता है। इसका पोस्टीरियर पार्ट, लेटरल पार्ट और वेंट्रल पार्ट हम ये कह सकते हैं कि हिपेटोपेंक्रियाज नामक ग्लैंड में धंसा रहता है। आप इसको इस डायग्राम में या चित्र में देख पा रहे हैं कि ये आमाशय है, स्टामक है, उसकी पोजीशन है और ये स्टामक का ये जो पार्ट है वो पीछे की तरफ एक ग्लैंड जो आपको गुच्छे के समान दिखाई दे रही है उसके अंदर ये धंसा हुआ है, ब्लैक कलर की या काले रंग की जो ग्लैंड है उसके अंदर ये धंसा हुआ है। उसके बाद में यदि हम बात करें कि ये जो स्टामक बड़ी संरचना है और इसको हम दो भागों में बांट सकते हैं। इसका पहला भाग कहलाता है कार्डियक स्टामक और दूसरा भाग कहलाता है पाइलोरिक स्टामक। इनमें से कार्डियक स्टामक है वो साइज में बड़ा होता है और इसका नाम कार्डियक स्टामक इसलिए होता है क्योंकि इसके ठीक ऊपर की तरफ हार्ट की पोजीशन होती है, यानी इसके ऊपर की तरफ यहाँ इस जगह पे हार्ट पाया जाता है, इसलिए हार्ट के नीचे होने की वजह से इसको हम कार्डियक स्टामक के नाम से जानते हैं। इसके बाद में इसका जो छोटा सा भाग आप पीछे की तरफ देख पा रहे हैं, ये जो पार्ट है उस पार्ट को हम कह रहे हैं पाइलोरिक स्टामक। पाइलोरिक शब्द है वो निर्गम या छोटे को इंगित करता है, सबसे पीछे वाले भाग को इंगित करता है, इसलिए हम ये कह सकते हैं कि इसका जो पीछे का भाग होता है स्टामक का वो पाइलोरिक स्टामक के नाम से जाना जाता है। अब यदि अपन ये बात करें कि भाई जो इसका जो कार्डियक स्टामक होता है उसका खास बात या उसकी खास बात हम कह सकते हैं कि इसके अंदर क्यूटिकल की प्लेट्स पाई जाती है और ये क्यूटिकल की प्लेट सभी जगह पे न पाई जा करके कुछ स्थानों पर क्यूटिकल है वो मोटी होती है। मैं याद दिलाना चाहूँगा कि फॉरगट वाले भाग में पूरी जगह पे क्यूटिकल की लाइनिंग पाई जाती है, लेकिन स्टामक वाले भाग में क्यूटिकल की ये लाइनिंग या क्यूटिकल का ये अस्तर कुछ स्थानों पर मोटा होकर के इन प्लेट्स का निर्माण करता है। शॉर्ट नोट के रूप में इन प्लेट्स के बारे में पूछा जाता है और इसके अलावा इनकी पोजीशन इंपॉर्टेंट होती है, उनको आपको याद रखना है। यदि हम इन प्लेट्स की बात करें तो सबसे पहले जो प्लेट होगी वो वृत्ताकार प्लेट या सर्कुलर प्लेट होगी और ये सर्कुलर प्लेट या वृत्ताकार प्लेट हम कह सकते हैं कि इसोफेगस की स्टमक में ओपनिंग वाले स्थान पर आमाशय की छत में स्थित होती है। ये जो डायग्राम दिखाया गया आपको, ये डायग्राम हम ये कह सकते हैं कि ये क्रॉस सेक्शन है झींगे का। तो ये झींगे का क्रॉस सेक्शन है, एक झींगे को लेकर के आप क्रॉस या अनुप्रस्थ काट काटते हैं तो उसके अंदर अंदर की पोजीशन ये दिखाई जाती है। तो इसमें ये सर्कुलर प्लेट की स्थिति ऊपर की तरफ दिखा रखी है, तो ये छत वाला पार्ट मानेंगे और ये नीचे फर्श वाला पार्ट मानेंगे और ये साइड वाले लेटरल्स या पार्श्व भाग है वो मानेंगे। उसके बाद में इसके फर्श वाले भाग पे एक प्लेट पाई जाती है जो आप देख रहे हैं कि हेजिटेट प्लेट या भाले की नोक के समान ये त्रिभुजाकार प्लेट पाई जाती है, हेजिटेट प्लेट, वो इसके फर्श में या आप कह सकते हो नीचे की तरफ ये पाई जाती है। इसी तरह सर्कुलर प्लेट के पीछे की तरफ ये जो प्लेट्स पाई जाती है, इन प्लेट्स को हम कहते हैं लांसिलेट प्लेट या भालाकार प्लेट, क्योंकि ये भाले की नोक के समान है। हालांकि हम कंफ्यूज हों कि नीचे वाली प्लेट भी भाले की नोक के समान बताई जा रही है और ये ऊपर वाली प्लेट है वो भी भाले की नोक के समान। तो लॉन्सिलेट या भाले नुमा जो वास्तविक प्लेट है वो तो हम कह सकते हैं कि वृत्ताकार प्लेट के पीछे की तरफ है, जबकि जो फर्श वाले भाग पे पाई जा रही है वो थोड़ी ट्रायंगुलर है। इसको हिंदी में हम कुंताब प्लेट के नाम से जानते हैं, अंग्रेजी में अपन इसको हेजिटेट प्लेट कहते हैं। हेजिटेट प्लेट है वो भोजन है के टुकड़े करने में और भोजन को आगे की तरफ धकेलने में ये मदद करती है। इस हेजिटेट प्लेट की खास बात ये होती है कि ये बीच में से उठी हुई होती है, बीच में से आप ये कह सकते हो कि उठ करके एक कटक या उभार बनाती है और इसके साइड्स में है वो स्लॉप पाई जाती है। फिर इसके बाद में हम ये कह सकते हैं कि जो प्लेट है उसके पिछले भाग में एक त्रिभुजाकार खांच पाई जाती है जो कि कार्डियक पाइलोरिक ओपनिंग में एक वाल या कपाट की भांति काम करती है। तो ये जो प्लेट है वो वाल के रूप में भी इस्तेमाल की जाती है। उसके बाद में जो ये प्लेट है उसके दोनों तरफ आप ये कह सकते हो कि सपोर्टिंग रोड्स पाई जाती है ये इस जगह पे, और ये सपोर्टिंग रोड्स है वो क्यूटिकल की बनी हुई होती है। जो रोड, ये रोड्स जो होती है वो इस प्लेट को सहारा देने का काम करती है। फिर उसके बाद में यदि हम अगली प्लेट्स के बारे में बात करें तो हम ये कह सकते हैं कि खांच प्लेट या जो कह सकते हो ग्रू प्लेट, ग्रू प्लेट या खांच प्लेट जो होगी वो जो हेजिटेट प्लेट होगी उसकी साइड में पाई जाने वाली ग्रूव में स्थित होगी। इस डायग्राम में यदि आप देखें कि ये ग्रूव प्लेट आपको दिखाई दे रही है, ये प्लेट तो कहलाती है, अभी अपन ने पढ़ा था कि हेजिटेट प्लेट है, और इसकी साइड में आपको एक ये लाइनिंग या एक दर, लाइन दिखाई दे रही है, इन दोनों के बीच में ये जो ग्रूव है वहाँ पे हम कह सकते हैं कि ग्रूव प्लेट है या खांच प्लेट है वो पाई जाती है। उसके बाद में यदि हम कहें कि अगली प्लेट होती है वो कॉम्ब प्लेट या कंकत प्लेट होती है। कॉम्ब प्लेट या कंकत प्लेट नाम इसलिए क्योंकि इस प्लेट के ऊपर एक साइड में ब्रिसल्स पाए जाते हैं जिनकी संरचना या इस प्लेट की जो आकृति होती है वो कंघे के समान होती है। जैसे अपन कहते हैं कंघे के अंदर या कॉम्ब के अंदर एक एक्सिस पे अनेक दांते या ब्रिसल्स लगे हुए होते हैं, ठीक उसी तरह से इस प्लेट के ऊपर भी अनेक ब्रिसल्स है वो लगे हुए होते हैं। वो हम ये कह सकते हैं कि ये खांच प्लेट के बाहर स्थित होती है। तो खांच प्लेट के बाहर की तरफ स्थित ये जो प्लेट्स है, इस प्लेट को हम कॉम्ब प्लेट कह रहे हैं, क्योंकि इसके ऊपर आप ये देख पा रहे हैं कि ये ब्रिसल्स जो है वो पाए जाते हैं और इनकी पोजीशन वो कंघे के समान है। तो यहाँ फिर बता रहा हूँ कि ये एक कॉम्ब प्लेट है, उसकी पोजीशन है जो डार्क कलर की लाइन आपको हेस्टेट प्लेट के बाहर की तरफ दिखाई दे रही है। ये तो हम कह रहे हैं कि सपोर्टिंग रोड्स है और सपोर्टिंग रोड्स के ठीक बाहर की तरफ ग्रूव प्लेट होती है और ग्रूव प्लेट के ठीक बाहर की तरफ हम कहते हैं कि कॉम्ब प्लेट होती है। तो एक सीक्वेंस याद रखिए कि बीचों बीच तो पाई जाती है हेस्टेट प्लेट, हेस्टेट प्लेट के किनारे हैं उनको सपोर्ट किया जाता है वो सपोर्टिंग रोड्स के द्वारा। सपोर्टिंग रोड्स के ठीक बाहर की तरफ हम कह सकते हैं ग्रूव प्लेट्स होती है, ग्रूव प्लेट्स के बाहर की तरफ कॉम्ब प्लेट होती है। तो अंदर से बाहर की तरफ एक क्रम हो गया hestate plate, supporting rods, groove plates and comb plates. Comb plates है उसके जो ब्रिसल्स है वो ग्रूव प्लेट को कवर करते हुए हेस्टेट प्लेट तक पहुंचते हैं। यूँ इस तरह से हम कहते हैं कि इसके जो ब्रिसल्स होते हैं वो इस हेस्टेट प्लेट तक पहुंचते हैं और इस तरह से इसके जो ब्रिसल्स हेस्टेट प्लेट तक पहुंचेंगे वो ब्रिसल्स कवर किए रहते हैं ग्रूव प्लेट या जो खांच होती है उसको कवर किए हुए रहते हैं। उसके बाद में यदि हम बात करें कार्डियक पाइलोरिक ओपनिंग, तो कार्डियक पाइलोरिक ओपनिंग हम कह सकते हैं कि वो छिद्र होता है या ओपनिंग होती है जिसके द्वारा कार्डियक व पाइलोरिक आमाशय वो आपस में जुड़े हुए होते हैं। इस ओपनिंग के चारों तरफ चार कपाट पाए जाते हैं। अभी मैंने थोड़ी देर पहले कहा था कि वाल या कपाट कोई भी संरचना जो होगी वो किसी भी चीज़ को एक दिशा से दूसरी दिशा में जाने देगी। तो यहाँ पे पाए जाने वाले कपाट है वो कार्डियक भाग से पाइलोरिक भाग में भोजन को जाने तो देते हैं, लेकिन पाइलोरिक पार्ट से वापस भोजन कार्डियक पार्ट में नहीं आता। इसके अलावा एक वर्ड लिखा हुआ निर्देशक कटक या गाइडिंग रिज, गाइडिंग यानी गाइड करने वाले। तो ये जो आप ऐसे सींग जैसी संरचना इसमें देख रहे हैं कि इस डायग्राम में ये जो सींग जैसी संरचना आपको दिखाई दे रही है यहाँ पे ऐसी, इनको अपन गाइडिंग जो रिज है उनके नाम से जानते हैं या निदेशक कटक के नाम से जानते हैं। इनको निदेशक कटक इसलिए कहते हैं क्योंकि ये भोजन को जो है वो कार्डियक पार्ट से कार्डियोपाइलोरिक ओपनिंग की तरफ धकेलते हैं ताकि भोजन है वो आमाशय के कार्डियक भाग से पाइलोरिक भाग में जा सके। तो आज के वीडियो में हमने आमाशय के कार्डियक पार्ट तक बात की है। अगले वीडियो में हम बात करेंगे कि आमाशय के पाइलोरिक पार्ट में कौन कौन से क्या क्या संरचनाएं पाई जाती है। इसके अलावा हम मध्यांतर या मिडगट के बारे में बात करेंगे, पश्चांतर या हिंडगट के बारे में बात करेंगे। आमाशय जो होता है वो झींगे के अंदर एक इम्पॉर्टेंट संरचना होती है और ज़्यादातर जो एलिमेंट्री कैनाल या Digestive system है इसमें इसी के बारे में बताया जाता है। वीडियो आप लोग बहुत कम देख रहे हैं, यदि आपकी यही संख्या रही तो हो सकता है कि मुझे वीडियो डालना बंद बंद करना पड़े। और मैं फिर कह रहा हूँ कि वीडियो के साथ साथ आपको पीडीएफ है वो भी दिया जा रहा है, तो ये पीडीएफ जो आप सेव करते रहें तो आपके नोट्स अपने आप ही तैयार हो जाएंगे। वीडियो आपको समझाने के लिए, इसलिए आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा देखें, क्योंकि हर वीडियोज़ के मैं व्यूज़ देख पा रहा हूँ, आपकी संख्या जो 170 के आसपास है और उसमें से केवल 50 या 60 बच्चे हैं वही वीडियो देख रहे हैं। तो ये चीज़ थोड़ी सी हतोत्साहित करने वाली होती है। तो हो सकता है कि यदि ऐसी स्थिति रही तो आने वाले दिन दिनों में आपको हो सकता है कि वीडियो देखने को नहीं मिले। और कॉलेज की जहाँ तक बात है वो हो सकता है कि वो नवंबर में खुल जाएं, और नवंबर में यदि कॉलेज खुल भी गए तो आपके आने की क्या पोजीशन रहेगी या आगे क्लासेज है उनकी क्या सिचुएशन रह पाएगी, तो वो आगे की बात है। लेकिन जहाँ तक अभी हम फ़िलहाल लॉकडाउन की अनलॉक प्रक्रिया के तहत जो वीडियो अपन डाल रहे हैं या इसमें जो वीडियो डाले जा रहे हैं वो वीडियो आपकी हेल्प करने के लिए, इसलिए आप इनका ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठाएं। हालांकि इसमें आपकी जीबी जो डेटाज़ है वो डेटाज़ का एक मैटर है, लेकिन मेरे हिसाब से आपके डेटा अभी पढ़ने में खर्च होने चाहिए, अन्य कार्यों में नहीं। अगले वीडियो में हम फिर बात करेंगे Digestive system के बाकी बचे हुए हिस्सों के बारे में। तब तक के लिए धन्यवाद।